प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। Pai Defence Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत। मैं आज इस वीडियो के माध्यम से राजस्थान में होने वाली एयरफोर्स भर्ती रैली के बारे में कुछ विशेष जानकारी दे रहा हूँ, क्योंकि पिछले चार पाँच दिन के अंदर मैंने नोट किया कि भर्ती में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों के मन में बहुत सारे डाउट और क्वेश्चंस है। जो अभ्यर्थी इस वीडियो को देखेगा तो उनके सभी डाउट और क्लियर दूर हो जाएँगे। सबसे पहले इस भर्ती के अंदर आपको के भर्ती स्थल पर पहुँचने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाना है, तो देखिएगा डॉक्यूमेंट किस टाइप से क्या ले जाने हैं आपको। डॉक्यूमेंट के अंदर आपके ये है, सबसे पहले एयरफोर्स द्वारा जारी किया गया प्रोविजनल एडमिट कार्ड, वो आपको लेके जाना है। इसके अलावा सेकेंड नंबर पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट ओरिजिनल एंड उसकी चार फोटोकॉपी आपको साथ में लेके जाना है। थर्ड नंबर ट्वेल्थ की ओरिजिनल मार्कशीट सर्टिफिकेट और उसकी चार फोटोकॉपी। फोर्थ नंबर टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट सर्टिफिकेट और फोर उसकी फोटोकॉपी। फिफ्थ नंबर एक वैलिड आईडी कार्ड आपको लेके जाना है जो आधार कार्ड वगैरह हो सकता है। सिक्स नंबर पे सेवन कलर फोटोग्राफ जो हाल ही आपने फॉर्म पे लगाए हैं वो फोटोग्राफ लेके जाने हैं पासपोर्ट साइज के। सेवंथ नंबर पे pen, pencil, rubber, sharpener, hardboard ये भी आपको साथ में लेके जाना है। और एट्थ नंबर जो पॉइंट दे रखा है एनसीसी या फिर ये एसओएएफपी मतलब सन ऑफ एयरफोर्स पर्सन, यदि ये एप्लीकेबल, एप्लीकेबल है आप पे तो आप ले जा सकते हो, नहीं इसका जरूरी नहीं है। ये आपको सात डॉक्यूमेंट कंपलसरी है, आपको लेके जाना है भर्ती प्रक्रिया में पहुँचने से पहले। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपके आता है कि भर्ती के अंदर क्या एग्जाम पैटर्न कैसे रहेगा, क्या रहेगा, तो उसके बारे में देखिएगा। एग्जाम पैटर्न के अंदर सबसे पहले आपके पीएफटी होगा, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, जिसके अंदर आपके 1600 मीटर की दौड़ रहेगी, रनिंग रहेगी, उसके अंदर आपको फिक्स टाइम मिलेगा 6 मिनट और 30 सेकेंड। इसके बाद में 10 सिटअप रहेंगे और 10 पुशअप रहेंगे और 20 स्क्वाट्स रहेंगे। जब आप फिजिकल स्टेप पार कर लोगे तो उसी डे, सेम डे पे आपका writtenexam होगा। writtenexam के अंदर टोटल 70 क्वेश्चंस होंगे और टाइम मिलेगा आपको 1 आवर, 1 घंटा मिलेगा। 70 क्वेश्चंस के अंदर 20 क्वेश्चन इंग्लिश के, 25 क्वेश्चन फिजिक्स के और 25 क्वेश्चन मैथ के रहेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा इस पूरे एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग है, जिसकी नेगेटिव मार्किंग 1/4 है। जब आप रिटन क्लियर कर दोगे सेम डे उसी दिन आपकी एडेप्टेबिलिटी फर्स्ट होगी, जिसके अंदर एसआरटी आएगा। एसआरटी के बारे में नेक्स्ट क्लास में अगले वीडियो में बताऊँगा। जब एडेप्टेबिलिटी फर्स्ट क्लियर करोगे तो नेक्स्ट आएगा एडेप्टेबिलिटी सेकंड, और एडेप्टेबिलिटी सेकंड के अंदर ग्रुप डिस्कशन आएगा। इन दोनों के बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से ऑनलाइन बता दिया जाएगा।
अब जब एडेप्टेबिलिटी सेकंड क्लियर हो जाओगे, उसके तीन से पांच दिन के अंदर आपको मेडिकल के लिए जैसलमेर बुलाया जाएगा। जैसे ही आपका मेडिकल क्लियर हो जाओगे तो 31 अक्टूबर को एयरफोर्स द्वारा पीएसएल प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट जारी कर दी जाएगी, जिसमें आपका सिलेक्शन प्रक्रिया बता दी जाएगी। अब आपको कुछ विशेष ध्यान रखना है कि मेडिकल में जो विद्यार्थी जाता है उसके लिए अपने दांत और कान अच्छी तरह से साफ करवा के जाए। इसके अलावा मेडिकल में यदि आपको कोई किसी प्रकार का डाउट है तो वो Pai Defence Academy के ऑफिस में आकर 10 से 1 बजे के बीच में अपना मेडिकल चेकअप करवा सकते हो, जिसकी कोई फीस नहीं लगेगी, वो हमेशा फ्री में रहेगा। जो अभ्यर्थी इस भर्ती रैली के लिए भाग ले रहे हैं उनके लिए Pai Defence Academy एक विशेष क्रैश कोर्स ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध करवा रही है। जो विद्यार्थी इस क्रैश कोर्स को पढ़ लेगा वो आसानी से इस भर्ती एग्जाम को पास कर लेगा। इसलिए आप आज ही Pai Defence Academy के ऑनलाइन ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उस कोर्स को बाय कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस कोर्स की लिंक को शेयर कीजिए। धन्यवाद।